हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो पीएस आर्ट आया नीना जैन फो लेर्निंग फोटोशॉप फ्रम बैसिक्स टो एडवांस प्लिस सब्सक्राइब तुस चैनल एंड प्रेस बैल इकन तो गेट डेली वीडियो आज का हमारा टॉपिक है हाउ तो सेव इमेजेस टू पी एंजी तो मैं यहां से लेके यहां सेलेक्ट करूँगी शिफ्ट की को होल करते हुए यहां पर क्लिक करूँगी तो यह सब लेयर सेलेक्ट हो जाएंगी अब कंट्रोल टी करूँगी और इसे यहां पर सेंटर में कर दूँगी वैसे तो PNG और TIP format जो है वो similar है दोनों transparency को support करते हैं लेकिन PNG layers को save नहीं करती है अब save करेंगे यहां से यह आप देख सकते हैं जैसे मैं TIP format अगर selected हो तो आप चाहो तो layers के साथ भी कर सकते हो और single image करनी हो तो वो भी कर सकते हो as a copy अगर करेंगे तो single image से होगी तो यह दोनों option होते हैं लेकिन PNG में ऐसा नहीं होता है या देख सकते हैं यह PNG मैंने जैसे कम होती है इसकी size तो अब मैं save कर दूँगी desktop पर आपको यह ही रखना है यहां पर compression में ने तो size ज्यादा होगी अब मैं ok कर दूँगी तो यह desktop पर save होई है अब मैं open करूँगी desktop पर यह ही तो अब मैं file menu में जाओंगी और open पर click करूँगी और इस पर click करके open करूँगी तो अब देख सकते ही है save होगे with transparency तो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही तो friends I hope you like this video if you are a new visitor then please subscribe to this channel and press the bell icon